Hello dear friends, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पी एम एस के लक्षणों और प्रेगनेंसी के लक्षणों में अंतर बता रही हूँ। महिलाओं को अक्सर प्रेगनेंसी और मासिक धर्म के पूर्व के लक्षणों यानी कि प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम के बीच में अंतर को पहचानने में गलतफहमी हो जाती है। पीरियड से पहले के लक्षणों में अक्सर मूड स्विंग, कमर दर्द, बार बार यूरिन पास होना, क्रैम्पिंग, ब्लोटिंग के साथ ब्रेस्ट में टेंडरनेस महसूस होती है। जब आप प्रेग्नेंट होती है तब भी कुछ ऐसे ही लक्षण सामने आते हैं। ऐसी कंडीशन में प्रेगनेंसी और पी एम एस के लक्षण के बीच अंतर कर पाना मुश्किल हो जाता है, लेकिन दोनों ही परिस्थितियों के लक्षणों में एक बारीक अंतर होता है। हालांकि आप प्रेग्नेंट है या नहीं, इसे जानने के लिए प्रेगनेंसी टेस्ट सबसे बेस्ट उपाय है। आज के इस वीडियो में मैं आपको पी एम एस और प्रेगनेंसी के बीच फ़र्क समझाने जा रही हूँ, जिससे आपको समझने में आसानी हो जाएगी कि ये लक्षण पी एम एस के है या फिर प्रेगनेंसी के है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर अगर आप पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को भी बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। पी एम एस और गर्भावस्था के लक्षणों में फ़र्क समझाने से पहले पी एम एस और गर्भावस्था के लक्षण को समझने की ज़रूरत है। पी एम एस यानी कि प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, इसका मतलब हुआ पीरियड आने से पहले महिलाओं में होने वाले शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक बदलाव। सवाल ये उठता है कि दोनों ही बदलाव जब शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक है तो दोनों में फ़र्क कैसे किया जाए। कई बार महिलाएं पी एम एस को गर्भावस्था के लक्षण समझने लगती है और कई बार गर्भावस्था के लक्षण को पी एम एस। यह सुनने में नॉर्मल लगता है, मगर सही वक्त पर दोनों में फ़र्क को नज़रअंदाज करना नुकसानदायक हो सकता है। पहला जो अंतर है वो है थकान महसूस होना। पी एम एस और प्रेगनेंसी दोनों में थकान महसूस होती है, लेकिन दोनों में अंतर भी होता है। पी एम एस पीरियड्स से पहले प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का स्तर बढ़ने से थकावट बढ़ जाती है। यह थकावट पीरियड्स के शुरू होने से खत्म हो जाती है। कुछ महिलाओं में थकान पीरियड्स के अंत तक भी रह सकती है। इसके अतिरिक्त यह बॉडी में आयरन की कमी के चलते एनीमिया का संकेत भी हो सकता है। दूसरा अंतर है पी एम एस और प्रेगनेंसी में ब्लीडिंग का। पी एम एस और प्रेगनेंसी दोनों में ब्लीडिंग भी होती है, लेकिन दोनों में अंतर भी होता है। बात करें पी एम एस की तो मासिक धर्म के पूर्व के लक्षणों में स्पॉटिंग या ब्लीडिंग नहीं होती है। पीरियड शुरू होने पर ब्लीडिंग का फ्लो है वो बढ़ जाता है और पाँच से सात दिन तक रह सकता है। बात करें प्रेगनेंसी की तो कुछ मामलों में प्रेगनेंसी के शुरुआती लक्षणों में वजाइना से हल्की ब्लीडिंग होती है। इसका रंग पिंक या फिर डार्क ब्राउन हो सकता है। गर्भ धारण करने के सात से दस दिनों बाद ये स्पॉटिंग होती है। इसमें आपको पैड्स इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं होती है। ये कम से कम एक दिन और ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन तक रह सकते हैं। इसकी अवधि पीरियड से कम होती है। तीसरा अंतर होता है पी एम एस और प्रेगनेंसी में कब्ज का। कब्ज की समस्या भी पी एम एस और प्रेगनेंसी दोनों में होती है। महिलाओं में हार्मोनल बदलाव कब्ज होने का एक मुख्य कारण बनते हैं और प्रेगनेंसी होने पर महिलाओं के भीतर हार्मोनल बदलाव होते हैं।
इसीलिए प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम और गर्भावस्था होने पर अधिकतर महिलाओं को कब्ज की शिकायत होती है। प्रेग्नेंट महिलाओं को पहले दो ट्राइमेस्टर यानी प्रेगनेंसी के छः महीने तक कब्ज होने की समस्या होती है। वहीं पी एम एस होने पर पीरियड शुरू होते ही कब्ज की समस्या वो खुद ब खुद खत्म हो जाती है। अगला लक्षण है फूड क्रेविंग का। पी एम एस और प्रेगनेंसी दोनों में ही फूड क्रेविंग का एहसास होता है। बात करें पी एम एस की, जिन महिलाओं को पी एम एस की समस्या होती है उनकी ईटिंग हैबिट बदल जाती है। ऐसे में चॉकलेट, कार्बोहाइड्रेट, शुगर, स्वीट्स या फिर सॉल्टी फूड के लिए क्रेविंग हो सकती है। प्रेगनेंसी के दौरान इस तरह की क्रेविंग हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। प्रेगनेंसी के दौरान किसी खास फूड के लिए हाई क्रेविंग हो सकती है। प्रेगनेंसी के दौरान कुछ फूड को खाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। वहीं कुछ स्मेल से या फिर टेस्ट से भी दिक्कत हो सकती है। ऐसा पूरी प्रेगनेंसी के दौरान एहसास होता है। अगला लक्षण है ब्रेस्ट में पेन होना। पी एम एस या गर्भावस्था दोनों में ही स्तनों में बदलाव है वो आसानी से महसूस किया जा सकता है। इस कंडीशन में महिला को ब्रेस्ट पेन, स्तनों में भारीपन, सूजन या संवेदनशीलता का एहसास होता है। हालांकि पी एम एस होने पर यह बदलाव पीरियड शुरू होने से ठीक पहले महसूस किया जा सकता है, जबकि एक गर्भवती स्त्री को यह बदलाव गर्भधारण के एक सप्ताह बाद महसूस होते हैं और बच्चे के जन्म तक बने रह सकते हैं। अगला लक्षण है मूड में बदलाव होना। अगर आप अपने स्वभाव में चिड़चिड़ापन, एंग्जाइटी महसूस कर रही हैं तो ये गर्भधारण या फिर प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम दोनों में से कुछ भी हो सकता है। जहां प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम होने पर मासिक धर्म की शुरुआत में ये लक्षण गायब हो जाते हैं, वहीं अगर आपके भीतर यह मूड स्विंग्स बने रहते हैं और आपके पीरियड्स भी मिस हो गए हैं तो यह आपकी गर्भवती होने का संकेत हो सकता है। इस कंडीशन में आप एक बार प्रेगनेंसी टेस्ट जरूर कर लें। इसके अलावा क्रैम्प, सिर दर्द व पीठ दर्द कुछ ऐसे लक्षण हैं जो पी एम एस और गर्भावस्था दोनों में ही नजर आते हैं, लेकिन इनमें अंतर करने का सबसे आसान तरीका यह है कि पी एम एस होने पर यह सभी लक्षण पीरियड शुरू होते ही कम होने लगते हैं और मासिक धर्म खत्म होने तक पूरी तरह गायब हो जाते हैं, जबकि गर्भावस्था में ये लक्षण कम से कम शुरुआती तीन माह तक तो बने ही रहते हैं। हालांकि प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम और गर्भावस्था के लक्षण काफ़ी हद तक एक जैसे ही होते हैं, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो सिर्फ गर्भधारण होने पर ही नजर आते हैं, जैसे कि पीरियड्स मिस होना। गर्भधारण के बारे में पता लगाने का सबसे आसान तरीका है पीरियड्स। जहां पी एम एस पीरियड से पहले के लक्षण होते हैं और इन लक्षणों के नजर आने के एक सप्ताह से पंद्रह दिन के भीतर पीरियड्स आ जाते हैं, जबकि गर्भधारण करने पर पीरियड्स नहीं आते हैं। इसलिए अगर इन लक्षणों के नजर आने के साथ साथ आपके पीरियड्स की डेट एक सप्ताह से अधिक की हो गई है तो आपको प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। I hopefully मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।